कि नौर अब तक पेशे मैं शत्य ना अंटिवारी शत्य लाई भी और सरपशन मा सरश्वती जी की बंदना मैं प्रारम करता हूँ और जो भी आप सब लोग जुड़े हुए हैं मैं आप सब का बंदन अभिननन करता हूँ और इस समय सरप्रथम सरश्वती बंदना से सुभारम करता हूँ कि जय होए तुम्हारी हवीना वजया जय होए तुम्हारी हवीना बजया बिद्यायल बुद्धि विवेक के दानी के ज्ञान के गंगाब आयो तुमया आव आशिरवाद दिहू महरानी की चमकें कभी जैसे चंदर जुनया ओ अवहन से चड़ी चली आवा इस तुम अंदक एग्यान हाया जगुझ जियार करा जगरानी की जगमग जोती जरह तुरी मैं जाए तुरी मैंज शुरकभीर के नई जैसे पार के भरदानी की बढ़ लगाई तु नई या कि योई शेपार लगाई तुने चतुर सुजाने देयाने धरेशम बानिया भाव पर वीन सुनाई या अर्या नुराग जगेमन पूजानर्चन बर्दानी है दियु सर्चुति वैया अक कमलासन भी निकी अउरव सुना बहुत आकर पार लगाई तुनाई या असुच तुना भी अब कर अब बंदना होनी चाहिए तो हम सब लोग मिलकर गणेश जी की बंदना करेंगे वाँे तो सबका बंधना करना चाहिए कि चला गनेश मनाई सभ है मिली चला गनेश मनाई ही ही कि रिध्धि सिद्धि के ओइन दाता गनेशि रिध्धि और सिद्धि दोनों के दाता है तो तो रिद्धी सिद्धिके, ओईन दाता, विद्याबारीधि बुद्धि विधाता. अतो दाया दिस्थी शूपआई, सबहे मिली चला गनेश मनाई. हाँ चला गनेश मनाई सभय मिली चला गनेश मनाई कि घज गनेश के मूरति प्यारी भिगनहरईया लीला न्यारी अरे सुबसर्वक्य सहाई सभय मिली चला गनेश मनाई लंबो धर्गन नायक देउता श्वीकारा प्रव हमरा उनुता अरे लड़ुन भोग लगाई सभय मिली चला गनेश मनाई शंकरपिता गुरा महतारी पूजा पहिलन होय तुमारी तो आसननीक लगाई सभय मिली चला गनेश मनाई और पटलों की ये विशेष्टा है कि उसमें कभी को क्या लिखना चाहिए और कभी कहां तक सफल होता है कि जहां बैट कभीगण सदारस्की जड़ी लगाते और गीत गजल कावे पाट से जन्मन को अर्साते मंत्र मुग्द जरजुमें सरोता और मिठ जाते हों गम हसी खतुशी संतुस्टि गाउन प्रेम के भाव जगाए जाते सथ वहीं तो पूर्ण सफल कावे मंच कहलाते और कभी का क्या है कि राष्ट प्रेम में और राष्ट उत्थान में समाज उत्थान के लिए उसका सरजन होना चाहिए तो सरप्रथम में भारत की मैं एक मुक्तक्स भारत की बंदना कर रहा हूं कि पावंधरा धन्य भारत की चंदा सूरज करें आरती अरे गंगा यमुना शोन नर्मदा सहागर गाए गान भारती तो तनका शोना मन का रूपा अरे समाठी में घोल दो एक वार उपस्तिस सज्जनों भारत की जय बोल दो भारत की जय बोल दो और उसके आगे एक दो और मुक्तक्स भारत की बोल रहा हूं तो धन धाने समपन्य चतुति पगपग उगिले सोना तो मिल जूलिस में रहो भाईयों आपस में कभी लड़ो न कुछ चिकनी चुपडी बातों में सार नहीं होता और जूठी प्रीच चलावा के वल प्यार नहीं होता तो भले दिनों में भले करें लाको कर बद्धिन वे आदमी में इतना विश्भर गया है कि विश्धरों का भी भाव भट गया है कल आप सुनेंगे कि किसी सर्प को कोई आदमी डश गया है और नसे की बात लोग किया करते हैं तो मैंने नसे पर लिखा मुक्तक कि बिना पिये रहे नसा न चड़के जो उतर सके वह काम तुम करो यहां जो दूसरा न कर सके कोई तुम्हारी सांसे नजी सके नमर सके कोई तुम्हारी सांसे नजी सके नमर सके कोई तुम्हारी सांसे नजी सके नमर सके नए आदमी की तलास में एक और मुक्तक देखिएगा कि नए आदमी की तलास में हम जंगल में खो गए नए आदमी की तलास में हम जंगल में खो जगा रहे थे हम दुनिया को और स्वैंख हो गए जगा रहे थे हम को स्वैंख हो गए और निकले तो थे हम यह बात नि किंतु जा हर वो सबाएं और अंकार में भ्रमित्स द्वहंग हम क्या से क्या हो गए हम क्या से क्या हो गए घाट घाट में घर घर में बस धोबी की चर्चा है और यूग लवकुष को संद चन दे रिश कोई न बचा है और राम राज है माज कल्पना पुर्शी की खीचम खीच दसाननी आचरन चतुर्दिक मजैसे मारीच मजैसे मारीच आज के परवेश की बाद में कर रहा हूं कि सूरज के रहते मतन की बात करो पत्याय की बात करो पत्यार की नहीं करो और जिल्दा रहना है तो प्यारी मतलब की बात करो अस्वर्वित मोर्वन में भाही मतगल की बात करो मतगarl की बात करो अर शकल ने पहचान को धूछ ने indifferent खादिया है स्वारथ ने कौदू का दिया है तो अपनी कर्टूतों पे अगल ने इंसान को धोका दिया है और गीता का ज्ञान ये है कि कर्म करिए फल की इच्छा ना करिए जो होना है सो होएगा कि सोक उसी का कीजिये जो अन होनी होए अन होनी होती नहीं होनी है सो होनी है सो होए बेर्थ की चिंता छोड़े अगीता का गुर्ज्यान कर्म शे नाता जोड़े और कदाचरन दुखमूल है सीखर लगाओ रोग असत्पत पर चलो धीर तुम करना पड़े नसोग करना पड़े नसोग और जीवन के महासमर में वे सभारे हैं जीवन के महासमर में वे सभारे हैं जो तन से उजरे मन से का रहे हैं चिकनी चुपड़ी मीठ़ी बाते जगत पियारे हैं जब देखा तम म जिसने मरना सीख लिया जीने का अधिकार उशी को जो काटों के पत पर आया फूलों का उबहार उशी को जिसने गीस सजाए अपने तोपों की घर्जन दुनिसुने जो बलिदानों का प्रेमी है भरत माता का प्यार उशी को